कॉंग्रिस पार्टी के नेता महासरचीफ प्रेंका गाधी ने योगी सरकार पर निशाना साधा प्रेंका गाधी ने कहा कि आज महिलाएं खुद को सुरक्षित उत्तरपरदेश में मैसूस नहीं कर रहे कि कानून को कायम रखें और कानून व्यवस्था को कायम रखें अपने उन्नाव में देखा है उन्नाव में पिछले 11 महीनों में तकरीबन 90 बलादकार हुए जब ये पिछला हादसा हुआ उन्नाव का अपने देखा कि क्या सिती थी सरकार ने अपराधियों की सुरक्षा की अंत तक जब तक उस महिला का पूरा परिवार नश्ट नहीं हुआ तब तक आप सोच सकते हैं कि एक महिला के लिए इन परिस्थितियों में कितना मुश्किल होगा और कितना धैर्य होगा उनमें कि वो लड़ाई लड़ रही है उन्नाओ के बाद आपने मैनपूरी में देखा संभल में देखा अब उन्नाओ में दुबारा एक हादसा हुआ है और वो लड़की भी इतने धैर्य से लड़ी है इतनी हिम्मत से लड़ी है किस तरह से महिलाएं विश्वास रखें सरकार में और मुख्यमंद्री जी क्या कह रहे हैं क्या कर रहे हैं कौन सा एक्शन ले रहे हैं